दोस्तों एक बार फिर से आप सभी लोगों का हमारे इस नए channel Mk jaiswal hashtag 1 najar ताबड़तोड़ रिवीजन में स्वागत है। दोस्तों आइए हम फिर से पढ़ते हैं रेलवे सामान्य विज्ञान के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, आइए करते हैं ताबड़तोड़ रिवीजन। दोस्तों आज का जो क्वेश्चन है आरआरबी चेन्नई से लिया गया क्वेश्चन है, आप लोगों के सामने दोस्तों स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। बताइए दोस्तों, यहाँ पे पहला क्वेश्चन लिया गया है कि एक सोर्स प्रोग्राम है, बताइए आप लोगों के सामने दिखाई भी दे रहा होगा दोस्तों, बताइए। यहाँ पे जवाब हो जाएगा एक उच्च स्तरीय भाषा में लिखे हुए प्रोग्राम का मशीनी भाषा में रूपांतरण करना। दोस्तों एक बार फिर से सुनिए, एक उच्च स्तरीय भाषा में लिखे हुए प्रोग्राम का मशीनी भाषा में रूपांतरण करना ही क्या कहलाएगा दोस्तों, सोर्स प्रोग्राम कहलाता है। ठीक है, कहने का मतलब दोस्तों यहाँ पर यह है कि हम यहाँ पर आप लोगों को ताबड़तोड़ रिवीजन करवा रहे हैं। ठीक है, आप पढ़े लिखे हो, समझदार हो और सब कुछ पढ़े हो, लेकिन आप लोग एग्जाम देने से पहले रिवीजन नहीं कर पाते हो, इसलिए हम यहाँ पर जो है आपका ताबड़तोड़ रिवीजन करवाएंगे। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का त्वरण होता है, बोलिए दोस्तों जवाब हो जाएगा समान होता है। ठीक है, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का त्वरण क्या होता है दोस्तों, समान होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण में पौधे कौन सी गैस का अवशोषण करते हैं, बोलिए दोस्तों जवाब दीजिए। जवाब हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड का। जी हाँ दोस्तों, प्रकाश संश्लेषण में पौधे कार्बन डाइऑक्साइड मतलब दोस्तों सी ओ टू का क्या करते हैं, अवशोषण करते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, खींची हुई धनुष में संचित ऊर्जा होती है, बोलिए दोस्तों जवाब हो जाएगा स्थितिज ऊर्जा। ठीक है, खींची हुई धनुष में दोस्तों क्या होती है, स्थितिज ऊर्जा होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों ये बोल रहा है कि आप मुझे ये बताइए, किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति, ठीक है, और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता है जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। ठीक है, बाह्य बल जो सक्रिय न हो तब दोस्तों यह नियम किसको कहता है, बताइए दोस्तों। यह नियम जो होता है न्यूटन के प्रथम नियम को क्या करता है, दर्शाता है। मतलब कहने का यह है जब कोई वस्तु विराम में है, ठीक है, स्थिर अवस्था में है तो विराम में ही रहेगी। ठीक है, गति अवस्था में है तो गति अवस्था में ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल न लगाया जाए। दोस्तों यह बात न्यूटन के प्रथम नियम में बताया गया। ठीक है, अगला प्रश्न है, जब एक चलती वस्तु की गति दोगुनी की जाती है, अच्छा मतलब दोस्तों भी का मान क्या हो गया, दोगुना हो गया। ठीक, तब ये बोल रहा है कि आप मुझे ये बताइए उसकी गतिज ऊर्जा कितनी बढ़ेगी, बताइए दोस्तों। बच्चे बच्चे को पता है कि गतिज ऊर्जा का फार्मूला क्या होता है, बोलिए one by two M V square. ठीक है, मतलब होता है हाफ एम we square होता है। यहाँ पे दोस्तों द्रव्यमान वही है लेकिन वेलोसिटी क्या हो गई है, दोगुना बढ़ गया है, मतलब यहाँ पर हो जाएगा टू का स्क्वायर करोगे तो कितना होगा बोलो, फोर आएगा। इसका मतलब ये होगा कि गतिज ऊर्जा क्या होगी, पहले से चार गुनी बढ़ जाएगी। ठीक है, दोस्तों यह video railway NTPC, railway group D, railway से संबंधित जितने भी एग्जाम होते हैं दोस्तों उनके लिए इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों आप यदि एक दिवसीय कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब भी दोस्तों आपके लिए यह वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण होगा, ठीक है। अब दोस्तों बताइए विद्युत मात्रा की इकाई है। दोस्तों ये तो बच्चा बच्चा बताएगा, जवाब हो जाएगा कुलम, ठीक है, कुलम होता है। अच्छा दोस्तों मान लीजिए यहाँ पर कुलम न दे करके कुछ और दिया होगा तो कहने का मतलब यह है कि आप कुलम के स्थान पर क्या लिखोगे बताइए। दोस्तों याद कीजिए, सोचिए। दोस्तों यहाँ पे जवाब हो जाएगा एम्पियर सेकेंड, ठीक है। कुलम के स्थान पर एम्पियर सेकेंड भी होगा, क्योंकि बच्चे बच्चे को पता है कि क्यू बराबर क्या होता है, I T होता है, ठीक है। आई माने एम्पियर और टी माने क्या होता है बोलो, सेकेंड होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये है कि एक किलोग्राम राशि का वजन होता है। दोस्तों यहाँ पे जवाब हो जाएगा नौ दशमलव आठ न्यूटन, ठीक है। अगला दोस्तों क्वेश्चन ये बोल रहा है कि आप मुझे ये बताइए एक्सरे के शोधक थे, बताइए। दोस्तों यहाँ पे जवाब हो जाएगा रोएंटजन, ठीक है। रोएंटजन जो है एक्सरे के क्या हैं, शोध करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये बोल रहा है कि आप मुझे ये बताइए नाड़ी गति द्वारा डॉक्टर ज्ञात करता है, बोलिए दोस्तों क्या ज्ञात करता है। जवाब हो जाएगा हृदय की धड़कन, ठीक है। नाड़ी के द्वारा दोस्तों डॉक्टर क्या करता है, हृदय की धड़कन को ज्ञात करता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये बोल रहा है कि आप मुझे ये बताइए हम एक मिनट में कितनी बार सांस लेते हैं, बोलिए। जवाब हो जाएगा सोलह से अट्ठारह बार क्या करते हैं, सांस लेते हैं एक मिनट में, ठीक है। एक मिनट में सोलह से अट्ठारह बार क्या करते हैं, सांस लेते हैं। अगला क्वेश्चन है यक्ष किरणें पार नहीं कर सकती हैं। दोस्तों जवाब हो जाएगा अस्थि को, ठीक है। अस्थि को दोस्तों यक्ष किरणें पार नहीं कर सकती हैं। अगला क्वेश्चन ये बोल रहा है कि एस आई इकाई में लेंस की शक्ति का मात्रक क्या होगा, बताइए। दोस्तों जवाब हो जाएगा डायोप्टर, ठीक है। और दोस्तों ये भी आपको जानना चाहिए कि P मतलब लेंस की जो क्षमता होती है वन बाई एफ होती है, ठीक है, वन बाई एफ होती है। और लेंस की क्षमता का जो मात्रक होता है डायोप्टर भी होता है, या दोस्तों उसको हम लोग मीटर इनवर्स भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि वन बाई एफ है ना, तो एफ मतलब मीटर, एफ का जो मान होगा मीटर में होगा, तो वन बाई मीटर जब दोस्तों जाएगा ऊपर तो क्या हो जाएगा, मीटर के पावर में माइनस वन, ठीक है, ये होता है। लेकिन दोस्तों पेपर में क्या आएगा बोलिए, डायोप्टर आएगा, ठीक है। लेंस की क्षमता का मात्रा क्या होगा, डायोप्टर होगा। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि डी ओ एस, ठीक है, डी ओ एस का दोस्तों अर्थ क्या बताइए, डिस्क संचालन प्रणाली, ठीक है, डिस्क संचालन प्रणाली होता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये बोल रहा है कि आप मुझे ये बताइए पौधा स्थिति ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में रूपांतरित करता है। जी हाँ दोस्तों, जवाब हो जाएगा श्वसन क्रिया द्वारा, ठीक है, श्वसन क्रिया द्वारा क्या होता है, पौधा स्थिति ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में क्या करता है दोस्तों, रूपांतरित करता है, ठीक है।
अब दोस्तों यहाँ भी देखिए लिखा गया एक प्रकाश वर्ष बराबर है। देखिए दोस्तों जवाब हो जाएगा नौ दशमलव चार छः इंटू टेन के पावर पंद्रह मीटर, या दोस्तों इसी को हम लोग बोलेंगे किमी में क्या हो जाएगा बताइए। दोस्तों जहाँ पे आप लिखे हो पंद्रह वहाँ पे हो जाएगा बारह, ठीक है, बारह किमी हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि यदि आपसे पूछेगा मीटर में तब आप लिखोगे नौ दशमलव चार छः इंटू टेन के पावर पंद्रह मीटर, और दोस्तों बोलोगे किमी में क्या हो जाएगा नौ दशमलव चार छः इंटू टेन के पावर बारह किमी, ठीक है, एक प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। और दोस्तों प्रकाश वर्ष किसका मात्रक होता है बोलिए, दूरी का मात्रक होता है। दोस्तों एक बात और जानिए, दूरी का सबसे बड़ा मात्रक दोस्तों पारसेक भी होता है, और एक पारसेक जो होता है तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। अगला प्रश्न दोस्तों ये बोल रहा है कि आप मुझे ये बताइए मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या होती है, बोलिए। दोस्तों जवाब हो जाएगा तेईस जोड़ी या छियालीस, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि मानव शरीर में गुणसूत्र कहो या क्रोमोसोम कहो उसकी संख्या कितनी होती है बोलिए, तेईस जोड़ी या छियालीस होती है। अगला प्रश्न है मैनोमीटर का उपयोग किया जाता है बोलिए दाब मापने के लिए। मैनोमीटर का उपयोग दोस्तों किस लिए होता है बताइए, दाब मापने के लिए होता है। अगला प्रश्न है हाइड्रोजन में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरण करता है बताइए। दोस्तों सोचिए, दोस्तों यहाँ पर क्लोरीन, ब्रोमीन, फ्लोरीन, आयोडीन बोलिए कौन है। दोस्तों जवाब हो जाएगा फ्लोरीन, ठीक है। हाइड्रोजनों में सबसे अधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरण करता कौन है दोस्तों, फ्लोरीन है, ठीक है, यफ है। दोस्तों यहाँ पे अगला सवाल है शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का क्या होता है, त्वरण समान होता है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए आरआरबी चंडीगढ़ में दिया गया क्वेश्चन है, खाद्य ऊर्जा किसके द्वारा प्रदर्शित की जाती है बोलिए। दोस्तों जवाब हो जाएगा कैलोरी के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, खाद्य ऊर्जा जो होती है कैलोरी के द्वारा क्या होती है, रिप्रेजेंट की जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है जो दोस्तों आरआरबी गोरखपुर से लिया गया है, बताइए ओजोन परत रक्षा करती है बोलिए। दोस्तों जवाब हो जाएगा सूर्य की पराबैंगनी किरणों से पृथ्वी की क्या करती है, रक्षा करती है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन जो है आरआरबी सिकंदराबाद से लिया गया है, बोल रहा है कि आप मुझे ये बताइए एक वस्तु का जड़त्व, ध्यान से सुनिए, एक वस्तु का जो जड़त्व होता है इनर्शिया, वह किस पर दोस्तों निर्भर करता है बताइए। दोस्तों जवाब हो जाएगा उसके द्रव्यमान पर। जी हाँ दोस्तों, द्रव्यमान जितना अधिक होगा उसका दोस्तों जड़त्व क्या होगा, उतना ही अधिक होगा, ठीक है। दोस्तों आपको बता दें न्यूटन के प्रथम नियम को क्या बोलते हैं बताइए, जड़त्व का नियम भी कहते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए आरआरबी इलाहाबाद से क्वेश्चन आया हुआ है, बताइए कौन सी बीमारी, ठीक है, बैक्टीरिया के संक्रमण के कारण होता है बताइए। दोस्तों यहाँ पर जवाब है टिटनस, ठीक है। टिटनस जो होता है बैक्टीरिया के संक्रमण के कारण क्या होता है, होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है रक्त समूहों में कौन सा रक्त जो होता है दोस्तों सर्वग्राही होता है बताइए। दोस्तों ये बच्चा बच्चा बताएगा ए बी ग्रुप होता है, ठीक है, जबकि ओ क्या होता है बताइए, सर्वदाता होता है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है मनुष्य के हृदय की सामान्य स्पंदन गति प्रति मिनट होती है बोलिए।
दोस्तों ये भी बच्चा बच्चा बताएगा, बताइए। जवाब होगा दोस्तों बहत्तर बार। अब दोस्तों बताइए किसकी कमी से व्यक्ति को घेंघा नामक रोग हो जाता है, बताइए। दोस्तों जवाब हो जाएगा आयोडीन की कमी से। जी हाँ दोस्तों, आयोडीन की कमी से व्यक्ति को घेंघा नामक रोग हो जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों ये है कि जब मोतियाबिंद का ऑपरेशन होता है, ठीक है, जब कोई व्यक्ति मोतियाबिंद का ऑपरेशन जब करवाता है तब उसमें सर्जन उसकी आंखों से क्या निकालता है, बताइए। दोस्तों जवाब हो जाएगा लेंस की ऊपर की अतिरिक्त जो पेशियां होती हैं, क्या होती हैं, उसको निकाल दिया जाता है। और दोस्तों कौन निकालता है? सर्जन, ठीक है। लेंस की ऊपर की अतिरिक्त पेशियां जो होती है दोस्तों वह सर्जन के द्वारा निकाल दी जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न यह है, कौन मानव शरीर का सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल बनाने वाला स्थान है, बताइए। दोस्तों सोचिए। दोस्तों यहाँ पर जवाब हो जाएगा यकृत, ठीक है। यकृत मतलब दोस्तों लीवर। लीवर जो होता है क्या करता है, मानव शरीर का सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल बनाने वाला स्थान है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य का सामान्य शरीर ताप क्या होता है, बोलिए। दोस्तों आपको बता दें यदि सेल्सियस की बात किया जाए तो जवाब होगा 36.9, ठीक है, 36.9 डिग्री सेल्सियस, या दोस्तों उसको बोल दीजिए लगभग में सैंतीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है। यदि दोस्तों हम लोग बात करते हैं फ़ारेनहाइट की, तब दोस्तों यहाँ पे मान हो जाएगा 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। दोस्तों ताबड़तोड़ के रिवीजन में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन दोस्तों जाइए मत, इस वीडियो को लाइक भी करते जाइए और दोस्तों हो सके तो अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, आपका दिन शुभ, धन्यवाद।